नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों हम आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं। अब हम उपाय की तरफ चलते हैं। कौन सी राशि की तरफ चलते हैं? कन्या राशि की तरफ। यानी कि कन्या राशि का जो स्वभाव होता है वो अपने आप में थोड़ा नाजुक तो होता ही होता है, लेकिन हमें प्रैक्टिकली जीवन जीना, हमें प्रैक्टिकली क्या उपाय करने चाहिए जिससे हमारी, हम लोगों की कन्या राशि बहुत अच्छी जाए, है ना। तो कन्या राशि वाले जातक फटाफट उपायों को नोट करने का प्रयास करें। अब करना किस दिन आपको ये उपाय, ये भी ध्यान से सुने। आपको ये उपाय बुधवार की सुबह करना है। क्यों? कन्या राशि के जो स्वामी होते हैं वो बुध होते हैं। मिथुन राशि के स्वामी बुध होते हैं और कन्या राशि के स्वामी भी बुध होते हैं। तो इसलिए मिथुन राशि के जातक भी बुधवार की सुबह हमने उपाय बताया था और कन्या राशि वाले जातक भी बुधवार की सुबह इस उपाय को करेंगे। क्या उपाय बनता है? सबसे पहले मंत्रों की बात करते हैं। कन्या राशि के लिए कौन सा मंत्र होता है? कन्या राशि का मंत्र आप नोट करें, ओम नमो प्रीम पीताम्बराय नमः, पीताम्बराय नमः। इस मंत्र को आपने एक माला जपना है। अब कन्या राशि के स्वामी हुए बुध, बुध का बीज मंत्र नोट करें, ओम बुम बुधाय नमः, या एक मंत्र और होता है ओम एम श्रीम श्रीम बुधाय नमः। आपको हमने दो मंत्र लिखवाए, आपकी राशि का मंत्र, कन्या राशि की रा-, कन्या राशि का मंत्र और आपके राशि के स्वामी का मंत्र। दोनों मंत्र सुबह सुबह नहा धो करके धूप दीप करके एक मंत्र राशि का कर लें, एक माला यानी कि 108 बार, और 108 बार ही आप अपने राशि के स्वामी बुध की माला एक कर लें, 108 बार कर लें। अब आपको अपनी राशि के लिए दान क्या करना है, दान सूची भी सुने, और ये जो दो मंत्र मैंने आपको बताए हैं इन्हें सुबह सुबह करके आप फारिग हो जाएं। कोशिश करें आप कन्या राशि का जो दान है वो सूर्य उदय से 4 घंटे के बीच में ही कर लें तो इसका फल बहुत होता है। अगर किसी वजह से आप डिले होते हैं तो शाम को भी आप कर सकते हैं। क्या दान किया जाता है कन्या राशि के जातकों के लिए? दान सुन लीजिए, आप नोट करें। दान पन्ना, कांसे का पात्र, हरी मूंग की दाल, शक्कर, हरे रंग का वस्त्र, बहुविधि के पुष्प, अनेकों रंग बिरंगे फूल, कपूर, हरा फल। इनमें से कोई भी आपकी सामर्थ्य हो, लेकिन कितनी उसकी क्वांटिटी होनी चाहिए आपकी राशि है कन्या। कन्या राशि का नंबर क्या होता है? सिक्स, छठे नंबर की राशि कन्या होती है। कम से कम 600 ग्राम की संख्या में चाहे साबुत हरे मूंग की दाल ले लें या कोई भी चीज़ ले लें, 600 ग्राम हो। कोई पात्र भी आप दान कर रहे हैं तो तकरीबन तकरीबन उनका वजन 600 ग्राम हो। सबसे बढ़िया हरे रंग की मूंग की दाल ले लें और 600 ग्राम ही बाजरा आप कन्या राशि वाले जातक और ख़ास तौर से कन्या राशि वाले जातक और मिथुन राशि वाले जातक, मिथुन राशि वाले 300 ग्राम और कन्या राशि वाले 600 ग्राम बाजरा पक्षियों को जरूर डालें। कम से कम तीन मुट्ठी मिथुन राशि और छह मुट्ठी कन्या राशि पक्षियों को बाजरा अवश्य अवश्य डाला जाए। ये हुआ दान। और शाम के समय किसी भी देवालय में जाकर के, किसी भी भगवान के मंदिर में जाकर के जहाँ गणपति स्थापित हों, भगवान श्री गणपति को हरी हरी दुर्वा चढ़ाएं और वहीं बैठ कर के यदि आपसे हो सके तो गणपत अथर्वशीर्ष का एक बार पाठ करें या पाठ सुन लें, या अगर इतना बड़ा ना हो सकता है तो ओम गंग गणपतये नमः इस महामंत्र का वहीं मंदिर में बैठ करके घी का दीप, भगवान श्री गणपति को छह मूंग के मोदक मिल जाएं या पेठे की मिठाई मिल जाए हरे रंग की, क्योंकि आपकी राशि का संबंध हरे रंग से है, तो मूंग के लड्डू मिल जाएं छः मूंग की दाल के, या पेठे की मिठाई के छः पीस हों, या फिर नहीं तो जैसे मोदक मिल जाए वहाँ चढ़ाएं। यही बीज मंत्र ओम गंग गणपतये नमः वहाँ बैठ करके पढ़ें या गणपत अथर्वशीर्ष पढ़ें और भगवान से कामना करें, हे परमात्मा आपकी कृपा से ये वर्ष मेरा बहुत अच्छे से व्यतीत हो, आपकी कृपा से मुझे किसी तरह की कोई कमी ना आए। तो दर्शकों, ये कुछ उपाय आपको हमने बताए कन्या राशि वालों के लिए, आप करिएगा, ईश्वर कृपा से आपको लाभ जरूर मिलेगा। नमस्कार।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।